नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए हम एक और प्रश्न हल कर लें जो कि फिर से आधारित है आपेक्षिक घनत्व। एक बोतल जब खाली है तो उसका द्रव्यमान 30 ग्राम है। तो एक बोतल, जब ये बोतल खाली है तो इसका द्रव्यमान है 30 ग्राम। तिरपन दशमलव चार ग्राम है जब वो किसी तरल पदार्थ से भरा हुआ है। तो अगर हमने इसको किसी तरल पदार्थ से भर दिया, इसी बोतल को जब हमने तरल पदार्थ से भर दिया तो इसका वजन हो गया तिरपन दशमलव चार ग्राम और 48 ग्राम है जब वो पानी से भरा हुआ है। तो अगर इसी बोतल में हमने पानी भर दिया तो अब हमने क्या भरा है इसमें? पानी। तो अब वजन हो गया इसका 48 ग्राम। पूछ रहे हैं कि इस तरल पदार्थ का घनत्व ज्ञात कीजिए। दिया गया है कि पानी का घनत्व 4 डिग्री सेल्सियस पर 1000 किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब होता है। आइए इस प्रश्न को हल करने का प्रयास करें। तो सबसे पहले हमसे पूछा गया है तरल पदार्थ का घनत्व। तरल पदार्थ का घनत्व। तो तरल पदार्थ का घनत्व निकालने के लिए हमें जिन दो मानों को यहाँ पे चाहिए वो क्या-क्या हैं कि इसका द्रव्यमान पता चल जाए और वो द्रव्यमान कितनी आयतन में है वो पता चल जाए, मतलब कितने आयतन का ये द्रव्यमान है ये हमें पता चल जाए, तो दोनों का भाग करेंगे तो घनत्व आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देखिए, अगर हम इस बोतल की बात करें तो इस बोतल का जो आयतन है वो तो फिक्स्ड है, मतलब समान है। जो यहाँ पे है मान लीजिए वी, वो ही इसके लिए है वी और वो ही इसके लिए है वी।
तो ये आयतन V हम मान लेते हैं और द्रव्यमान जो कि इस तरल पदार्थ का है वो हम निकाल सकते हैं। जब तरल पदार्थ बोतल में है तो पूरी बोतल का भार और उसमें से खाली बोतल का द्रव्यमान अगर हम घटा दें जो कि होगा तेईस दशमलव चार बटे वी। अब समस्या ये है कि हम इस v का मान कैसे निकालें। तो v के मान के लिए हम क्या कर लेते हैं, v के मान के लिए हम पानी के घनत्व का प्रयोग करेंगे। तो पानी का घनत्व, पानी का घनत्व क्या हो जाएगा, पानी का द्रव्यमान यानी कि 48 माइनस तीस बटे जो कि उसकी भी आयतन है। मगर प्रश्न में हमें दिया गया है कि पानी का द्रव्यमान हजार किलो प्रति मीटर क्यूब है, तो ये हो गया हजार किलो प्रति मीटर क्यूब। और यहाँ पे आप क्या देखते हैं कि हमारे पास आ रहा है 18 ग्राम प्रति वी. तो यानी कि हमें अगर v को मीटर क्यूब में चाहिए तो हमें इस किलोग्राम को ग्राम में बदलना पड़ेगा या फिर इस ग्राम को किलोग्राम में बदलना पड़ेगा। तो अगर हम इस ग्राम को किलोग्राम में बदलना चाहते हैं तो एक बटे हजार होगा, जो कि अब इसको किलोग्राम बना देगा। तो इस प्रकार अगर हम v का मान निकालेंगे तो वह आ जाएगा अठारह बटे हजार और बटे हजार, ठीक है, और ये जो है वो मीटर क्यूब में आ गया। अब अगर हम इसको यहाँ पे प्रतिस्थापित कर दें तो जो कि यहाँ पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, तेईस दशमलव चार ये ग्राम था, इसको किलोग्राम में करेंगे तो एक बटा हजार, और इसके बाद में आप अगर v का मान रखेंगे तो अठारह बटे हजार और हजार का गुणनफल, तो ये आ जाएगा तरल पदार्थ का घनत्व। ध्यान दीजिए कि मैंने इस पद के बाद यहाँ पे v को प्रतिस्थापित किया है और तेईस दशमलव चार जो था वो ग्राम में था। अब हमारे पास इसकी जो इकाई है वो किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब आ गई। तो देखिए हजार और हजार जो है वो आपस में कट गया। अगर ये दशमलव हटाएंगे तो यहाँ शून्य आ जाएगा और फिर अठारह एकम अठारह बचा चौवन जो कि हो जाएगा तीन, तो तेरह सौ किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। इसका क्या आशय हुआ कि अगर आप एक मीटर क्यूब में पानी रखते हैं तो वो हजार किलो होगा, मगर आप अगर एक मीटर क्यूब में ये तरल पदार्थ रखेंगे तो वो तेरह सौ किलो आएगा। तो ये था एक और प्रश्न जो कि फिर से आपेक्षिक घनत्व पर आधारित है।